हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा कि Economic Development को मेज़र करने के लिए इकोनॉमिस्ट ने कई सालों के प्रयास के बाद एक मेज़र को फॉर्मुलेट किया, जिसे नाम दिया गया Human Development Index यानी HDI। और हमने ये भी देखा था कि HDI की तीन डायमेंशंस होती हैं, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, हेल्थ और एजुकेशन। और इन तीनों डायमेंशंस को मेज़र किया जाता है कुछ इंडिकेटर्स द्वारा, जिनको हम इसी वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे। और इनसे रिलेटेड इंडिकेटर्स की एक मिनिमम और एक मैक्सिमम वैल्यू होती है और इसके बेस पर हर एक कंट्री के इंडिकेटर की वैल्यू को नॉर्मलाइज किया जाता है ज़ीरो से लेकर वन के बीच की किसी वैल्यू पर। यानी किसी भी कंट्री के लिए इनमें से किसी भी इंडिकेटर की जो वैल्यू होगी वो मिनिमम ज़ीरो हो सकती है और मैक्सिमम वन हो सकती है। चलिए इसे बुल्गारिया के एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कि बुल्गारिया के लिए स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है उसकी इंडिकेटर वैल्यू निकल के आती है ज़ीरो पॉइंट सेवन। हेल्थ के लिए जो इंडिकेटर है उसकी इंडेक्स वैल्यू निकल कर आती है ज़ीरो पॉइंट एट और एजुकेशन के लिए जो इंडिकेटर है उसकी इंडेक्स वैल्यू निकल कर आती है ज़ीरो पॉइंट नाइन। ये वैल्यू किस तरह से निकल कर आती है इसे हम थोड़ी देर में कवर करने वाले हैं, बट अभी के लिए हम लोग HDI की कैलकुलेशन को एक बर्ड्स आई व्यू पर देख रहे हैं। तो यहाँ पर इन तीनों वैल्यूज़ के ज्योमेट्रिक मीन को कैलकुलेट किया जाता है और ज्योमेट्रिक मीन को ही HDI कहा जाता है। ज्योमेट्रिक मीन कैलकुलेट करने का एक सिंपल सा फॉर्मूला है। हमें इन तीनों वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करना होगा और उसका क्यूब रूट लेना होगा, तो जो वैल्यू निकल कर आएगी वो होगी ज़ीरो पॉइंट सेवन नाइन फाइव। तो इसका मतलब ये हुआ कि बुल्गारिया का Human Development Index zero point seven nine five है। बट अभी ये टॉपिक ख़त्म नहीं हुआ है, क्योंकि अभी हमें हर एक डायमेंशन के इंडिकेटर्स के बारे में जानना है और इन इंडिकेटर्स की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज़ को भी जानना है, क्योंकि ये जो ज़ीरो और वन आप यहाँ पर देख रहे हैं ये तो नॉमिनल वैल्यू है हर एक इंडिकेटर की, एक्चुअल मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू डिफरेंट होती है। तो चलिए इन सब चीज़ों को डिटेल में देखते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का जो इंडिकेटर है वो है GNP per capita in purchasing power parity और ये वैल्यू हमें डॉलर्स में मिलती है और इसीलिए जो मिनिमम वैल्यू सेट की गई है वो है हंड्रेड डॉलर्स और मैक्सिमम वैल्यू है सेवेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स। इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी भी कंट्री की GNP per capita in PPP dollars hundred से कम है तो उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और अगर किसी भी कंट्री की GNP per capita in PPP dollars seventy five thousand या उससे ज़्यादा है तो उसकी वैल्यू वन हो जाएगी। और अगर किसी भी कंट्री की GNP per capita in PPP dollars इन दोनों वैल्यूज़ के बीच की किसी वैल्यू है तो ऐसे में उसकी वैल्यू को कैलकुलेट किया जाएगा और ये वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में निकल कर आएगी। और इसीलिए यहाँ पर गोल पोस्ट वैल्यूज़ ज़ीरो और वन है, क्योंकि किसी भी कंट्री के लिए किसी भी इंडिकेटर की वैल्यू ना तो ज़ीरो से कम हो सकती है और ना ही वन से ज़्यादा। चलिए अब देखते हैं हेल्थ से रिलेटेड इंडिकेटर। ये है लाइफ एक्सपेक्टेंसी इन ईयर्स और इसके लिए जो मिनिमम वैल्यू है वो है 20 ईयर्स और मैक्सिमम वैल्यू है 85 ईयर्स। HDI की नेक्स्ट डायमेंशन है एजुकेशन और एजुकेशन के लिए दो इंडिकेटर्स को यूज़ किया जाता है, एक्सपेक्टेड ईयर्स ऑफ स्कूलिंग और mean year of schooling. Expected years of schooling की जो मिनिमम वैल्यू है वो है ज़ीरो और मैक्सिमम वैल्यू है 18 और मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग की जो मिनिमम वैल्यू है वो है ज़ीरो और मैक्सिमम वैल्यू है 15। चलिए अब इन इंडिकेटर्स का मीनिंग समझते हैं। GNP per capita in PPP dollars को हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, इसीलिए हम लोग बाकी के इंडिकेटर्स पर फोकस करेंगे। शुरुआत करते हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी इन ईयर्स से। लाइफ एक्सपेक्टेंसी का मतलब ये होता है कि अगर आज कोई बच्चा पैदा हुआ है तो जिस भी देश में वो पैदा हुआ है उस देश के करंट मॉर्टेलिटी रेट के हिसाब से वो बच्चा कितने सालों तक जीवित रह पाएगा, यानी उसके जो जीवन काल है वो कितने ईयर्स का होगा। इसकी वैल्यू ईयर्स में होती है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंडिकेटर है वो है एक्सपेक्टेड ईयर्स ऑफ स्कूलिंग। यहाँ पर हम लोग किसी भी देश की प्रिवेलिंग कंडीशंस के हिसाब से ये देखते हैं कि किसी भी बच्चे को कितने ईयर्स की एजुकेशन मिल सकती है। नेक्स्ट इंडिकेटर है मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग। यहाँ पर देखा जाता है कि किसी पर्टिकुलर देश के अंदर जितने भी लोग 25 साल से ज़्यादा के हैं उनको कितने ईयर्स की एजुकेशन मिली हुई है, उन्होंने कितने ईयर्स की फॉर्मल एजुकेशन अटेंड की है। चलिए इन सब चीज़ों को और बेहतर ढंग से समझने के लिए इंडिया की एक्चुअल वैल्यूज़ को रखते हैं और सबसे पहले हेल्थ के डेटा को देखते हैं। हमारे देश में जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो है 67.2 ईयर्स और अगर हम लोग हेल्थ की इंडेक्स वैल्यू को कैलकुलेट करना चाहते हैं तो इसके लिए जो फॉर्मूला है वो है actual value minus minimum value divided by maximum value minus minimum value. तो अगर हम लोग यहाँ पर वैल्यूज़ को पुट करें तो ये हो जाएगा 67.2 माइनस 20 डिवाइडेड बाय 85 माइनस 20। तो जो वैल्यू निकल कर आएगी वो होगी 0.726। इसका मतलब ये हुआ कि इंडिया के केस में हेल्थ की जो इंडेक्स वैल्यू है वो है 0.726। इसके बाद अगर हम लोग इंडिया के केस में एक्सपेक्टेड ईयर्स ऑफ स्कूलिंग्स को देखें तो ये वैल्यू है 11.9 ईयर्स और मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग है 6.7 ईयर्स। तो यहाँ पर भी हम सेम फॉर्मूले को अप्लाई करके इसके बेस पर वैल्यूज़ को कैलकुलेट करेंगे। मान लेते हैं कि फॉर्मूले को यूज़ करके एक्सपेक्टेड ईयर्स ऑफ स्कूलिंग की जो वैल्यू निकल कर आती है वो है x और मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग की जो वैल्यू निकल कर आती है वो है y। बट हमें एजुकेशन के लिए सिर्फ एक इंडेक्स वैल्यू चाहिए, तो इसके लिए हम इन दोनों वैल्यूज़ का एवरेज कर देंगे, यानी हम एजुकेशन के लिए इंडेक्स वैल्यू को निकालने के लिए x plus y divided by two कर देंगे। बेसिकली हम लोग यहाँ पर इन दोनों वैल्यूज़ का अरिथमेटिक मीन ले रहे हैं। अब बात करते हैं स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की। हमारे देश में GNP per capita in PPP dollars की वैल्यू है 6500 डॉलर्स। और इसके लिए भी हमें इंडेक्स वैल्यू को कैलकुलेट करना होगा। बट प्रॉब्लम ये है कि ये जो फॉर्मूला हमने हेल्थ और एजुकेशन के लिए यूज़ किया है वो फॉर्मूला यहाँ पर नहीं चल पाएगा। इसीलिए हमें इस फॉर्मूले में जितनी भी वैल्यूज़ हैं उनकी लॉगरिथमिक वैल्यूज़ को कैलकुलेट करना होगा। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो वैल्यू है वो हो जाएगी log 6590 minus log 100 divided by log 75,000 minus log 100। तो जो वैल्यू निकल कर आएगी वो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की इंडेक्स वैल्यू होगी। और इन तीनों वैल्यूज़ का अगर हम लोग ज्योमेट्रिक मीन ले लें तो वही वैल्यू बन जाएगी HDI। ज्योमेट्रिक मीन कैसे कैलकुलेट किया जाता है वो अभी थोड़ी देर पहले हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो करंट Human Development रिपोर्ट के हिसाब से इंडिया की जो HDI वैल्यू है वो है 0.633। और अगर हम लोग यूएनडीपी द्वारा पब्लिश रिपोर्ट को देखें तो वहाँ पर HDI की वैल्यू के बेस पर दुनिया के सभी देशों को चार ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। हम देख सकते हैं कि हमारे देश की Human Development Index की वैल्यू के बेस पर हम लोग मीडियम Human Development कंट्रीज़ की लिस्ट में आ रहे हैं। और हाँ, यूएनडीपी के लेटेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से इंडिया की HDI रैंक है 132 आउट ऑफ टोटल 191 कंट्रीज़। तो आप देख सकते हैं कि हमारा देश Human Development के मामले में कितना ज़्यादा पिछड़ा हुआ है। इंडिया की हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी और Indian Economy को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching Bookstawa.